Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं गांधारी का चरित्रांकन कीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कैसे लिखना है अपने बोर्ड एग्जाम में, इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके बोर्ड एग्जाम 2017 और 2019 में पूछा जा चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, इसीलिए भी ये क्वेश्चन हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए आपको दो शब्दों का स्थान छोड़ना है एंड आपको लिखना है। यहाँ पे हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देंगे, जैसे कि भूमिका लिखते हैं ना सबसे पहले हम, तो Andhayug के बारे में, यानी कि Andhayug में जो पात्र है एकमात्र नारी पात्र गांधारी, उसके विषय में हम थोड़ा सा यहाँ पे भूमिका की तरह लिखेंगे इसका इंट्रोडक्शन देते हुए। ठीक है, तो आपको लिखना है दो शब्दों का स्थान छोड़ते हुए, Andhayug के एकमात्र नारी पात्र के रूप में गांधारी उपस्थित होकर अपने व्यक्तित्व की कठोरता से हमें बेहद प्रभावित करती है। यदि नारी के लिए व्रजादपि कठोर और कुसुमादपि मृदु रूप की एकत्रित कल्पना की जाए तो उसका नाम होगा गांधारी। और यहाँ पे व्रजादपि यानी कठोर, एकदम जो इंद्रदेव का वज्र है उसके जैसा बिल्कुल वो कठोर हो जाती है ना, और भगवान कृष्ण तक को श्राप दे देती है। तो वही यहाँ पे कहा गया है कि वो नारी के लिए व्रजादपि कठोर और कुसुमादपि यानी फूल की तरह क्या मृदु यानी कि मीठा, मतलब अपने पुत्र के प्रति तो उसकी बहुत ही भावना क्या होती है, एकदम कुसुमादपि और मधुरतामय होती है। तो वही आपको यहाँ पे लिख देना है। ठीक है, तो इतना लिखने के बाद आपको पैराग्राफ चेंज करना है एंड उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो आपको डालना है, सबसे पहला पॉइंट पतिव्रता नारी, एंड लिखना है आपको वह ऐसी कठोर पतिव्रता नारी है जो पति के बराबर होने के लिए अपनी आंखों पर पट्टी बांध लेती है ताकि उसका पति अपनी नेत्रहीनता से अपने को हीन अनुभव न करे। वह जीवन भर इस व्रत का पालन करती है। केवल दुर्योधन को व्रजा अंग बनाने के लिए यानी व्रज का अंग बनाने के लिए, आप देखे होंगे Mahabharat तो आपको पता होगा, ठीक है, तो व्रजा अंग बनाने के लिए एक बार पट्टी उतारती है लेकिन उसे व्रजांग नहीं बना पाती है। उसके बाद आपको फ्रेंड्स दूसरा हेडिंग डालना है कठोरता का एंड लिखना है गांधारी के कठोर चरित्र का परिचय युयुत्सु के प्रसंग में मिलता है। धर्म का पक्ष लेकर अपने ही भाइयों के विरुद्ध शस्त्र उठाने वाला युयुत्सु जब कौरव नगरी में लौटता है तो गांधारी विदुर के समझाने बुझाने के बावजूद कठोर व्यंग वानों से उसे वेध देती है। वह सीधे मुंह युयुत्सु से बात तक नहीं करती, विदुर से कहती है।
पूछो विदुर इससे कुशल से है। फिर वह व्यंग करती हुई कहती है, थका हुआ होगा यह विदुर, इसे फूलों की सैया दो, कोई पराजित दुर्योधन नहीं है यह, सोए जो जाकर सरोवर के कीचड़ में। यानी दुर्योधन जब युद्ध हार जाता है, सभी लोग मर जाते हैं, उसकी ओर से कुछ चार पांच लोग ही बचे होते हैं, तो उस समय दुर्योधन सरोवर में जाके छिप जाता है ना कीचड़ में, तो वही बोलती है युयुत्सु पे व्यंग करते हुए। तो यहाँ पे गांधारी की कठोरता का परिचय हमें मिलता है, ठीक है। उसके बाद आपको लिखना है, वह जैसा व्यवहार युयुत्सु से करती है वैसी ही कठोरता उसके मन में कृष्ण के लिए है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि कृष्ण अगर चाहते तो इस युद्ध को रोक सकते थे। वह बार बार कृष्ण को धमकी देती है कि यदि उसने अश्वत्थामा को कुछ किया तो अच्छा नहीं होगा। उसके बाद आपको तीसरा पॉइंट डालना है गांधारी का श्राप, और लिखना है कृष्ण उसे माता कहते हैं तो उसे लगता है कि यह शब्द लोहे के गर्म सलाखों की भांति उसकी पसलियों में घुस रहा है। कृष्ण के प्रति उसका आक्रोश तब चरम सीमा पर पहुंच जाता है जब दुर्योधन का कंकाल देखती है। वह कुपित होकर कृष्ण के वंश का नाश का अभिशाप देती है, मगर कृष्ण के स्वीकार करते ही उसका बाहरी कठोरपन टूट जाता है और उसके भीतर की तरलता फूट कर बाहर निकल पड़ती है। अभिशाप स्वीकार कर लेने वाले कृष्ण से वह कहती है, मैं अपने सौ पुत्रों के लिए, लेकिन कृष्ण तुम पर मेरी ममता अगाध है, यानी कृष्ण तुम पर मेरी ममता बहुत ही ज़्यादा है। कर देते शाप यह मेरा तुम अस्वीकार, तो क्या मुझे दुख होता। मैं थी निराश, मैं कटु थी, पुत्रहीना थी। अब तो सौ के सौ पुत्र मर चुके हैं, तो वो पुत्र विहीन ही हो गई ना, इसलिए वो यहाँ पे बोल रही है, ठीक है। उसके बाद आपको लिखना है, इस तरह से हम देखते हैं कि गांधारी कृष्ण और युयुत्सु के प्रति कठोर है, लेकिन दोनों के प्रति भावना अलग है। युयुत्सु को वह कायर समझती है और कृष्ण के प्रति उसकी कठोरता का कारण स्नेह और आत्मविश्वास से उत्पन्न निराशा है। यानी उसे विश्वास था कि कृष्ण जरूर कुछ करेंगे और इस युद्ध को जरूर रोक पाएंगे, लेकिन कृष्ण ने वैसा नहीं किया तो उसे क्या निराशा मिली, ठीक है। उसे विश्वास था कि कृष्ण अगर चाहते तो युद्ध रुक सकता था। उसके बाद चौथा हेडिंग आपको डालना है वीर माता का, और लिखना है गांधारी सेवाव्रती और तपस्विनी ही नहीं वीर माता भी है। इसलिए जब विदुर और संजय अश्वत्थामा के लोमहर्षक प्रतिशोध का वर्णन सुनाते हैं तो वह नारीगत समस्त कोमलता भूल कर न केवल प्रसन्नता पूर्वक उस क्रूर और बीभत्स वर्णन को सुनती है, अपितु अश्वत्थामा की प्रशंसा करती हुई कहती है, किंतु वीर है, उसने वह किया है जो मेरे सौ पुत्र नहीं कर पाए, द्रोण नहीं कर पाए, भीष्म नहीं कर पाए। यानी उसे अश्वत्थामा पे गर्व महसूस होता है कि अश्वत्थामा ने वो किया है जो कि मेरे सौ पुत्र नहीं कर पाए हैं, नहीं भीष्म पितामह नहीं कर पाए और नहीं द्रोणाचार्य कर पाए, ठीक है। उसके बाद आपको लिखना है, यह वीर नारी जिस प्रकार पति के अंधेपन का वर्णन कर जीवन भर साधना करती है, उसी प्रकार गौरवपूर्वक अपने ही अभिशाप की प्रथम समिधा बन मृत्यु को प्राप्त करती है। और सबसे लास्ट में आपको निष्कर्ष डालना है, तो निष्कर्ष का आपको हेडिंग डालना है एंड लिखना है, इस तरह अपने ही अभिशाप की ज्वाला में दग्ध हो गांधारी अग्निमाला में श्रृंगार कर पति के साथ ही परलोकगामिनी बनती है, यानी परलोक को चली जाती है। वह जिस कठोर और तेजस्वी व्यक्तित्व की छाप छोड़ जाती है वह महाभारत में भी नहीं है। गांधारी का चरित्र भारती जी की चरित्र चित्रण की कला का उत्कृष्ट प्रतिमान है। तो फ्रेंड्स, आपको बिल्कुल इसी तरीके से गांधारी का चरित्र चित्रण लिखना है या चरित्रांकन, ठीक है फ्रेंड्स। और ये आपके पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन आता है, ठीक है, इसलिए भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अच्छे तरीके से इस तरीके से आप लिख सकते हैं। तो I hope आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें एंड चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए thanks for watching this video.